हेलो एवरीवन, आज हम देखेंगे john dryden की एक पोइम Shadwell. ये पोइम एक सैटरिकल पोइम है। इसको 1678 में लिखा गया और 1682 में पब्लिश करवाया। इस पोइम में थॉमस Shadwell पर सैटायर किया गया है। सैटायर मीन्स व्यंग्य। दोस्तों, एक टाइम हुआ करता था जब john dryden एंड Shadwell दोस्त हुआ करते थे, बट लिटरेरी कंट्रोवर्सी की वजह से इनके विचार नहीं मिलते, इसलिए ड्राइडन ने Shadwell को डल पोइट कहा और Shadwell को flecknoe से कंपेयर किया, because flecknoe के सारे वर्क्स डल और अनइम्प्रेसिव थे। तो चलिए इस पोएम को लाइन बाय लाइन समझते हैं। All human things are subject to decay and when fate summons monarch must obey. This Flecknoe found who like Augustus young was called to empire and had governed long. Starting की इन लाइंस में पोइट flecknoe के थॉट्स शो करता है। एज अकॉर्डिंग टू flecknoe, इस संसार में जो भी चीज़ें हैं उनका डिस्ट्रॉय होना निश्चय है, उनका विनाश होगा। जब भाग्य का बुलावा आता है तो मोनार्च को भी मानना पड़ता है। Monarch means king. Augustus एक किंग था जिसने बहुत साल तक शासन किया। उसी तरह flecknoe भी जितने भी डल पोइट है उनका किंग है, उन पर रूल करता है। In prose and verse was owned without dispute, through all the realms of nonsense absolute, this aged prince now flourishing in peace and blessed with issue of a large increase. Flecknoe ने अपने वर्क्स प्रोज एंड वर्स दोनों में लिखे। दोनों ही फील्ड्स में वे डलेस्ट पोइट था। डल पोइट मीन मूर्ख पोइट, जिसके वर्क्स में कोई सेंस नहीं होता, वे सिर्फ नाम मात्र के पोइट होते हैं। flecknoe के कंपैरिजन में कोई डल पोइट नहीं था, बट कुछ पोइट्स ऐसे भी थे जो नॉनसेंस वर्क लिखा करते थे flecknoe की तरह। flecknoe उन सभी पोइट्स को अपना सन मानता है जो यूजलेस वर्क लिखते हैं। Issue of a large increase का मतलब flecknoe के बहुत सन्स हैं जो यूजलेस वर्क लिखते हैं। Worn out with business did at length debate to settle the succession of the state, and pondering which of all his sons was fit to reign and wage immortal war with wit. Poet कहता है कि flecknoe अब ओल्ड हो चुका है, अब उसे डल एंड मीनिंगलेस वर्क्स नहीं लिखे जाते। flecknoe चाहता है कि अब स्टेट ऑफ फूल्स का कोई दूसरा पोइट किंग बने जिसके वर्क्स डल एंड अनइम्प्रेसिव हो। flecknoe कहता है कि ऐसे पोइट को ढूंढना इजी टास्क नहीं है, because उसको ऐसे पोइट को ढूंढना पड़ेगा जो बहुत लिखता हो बट यूजलेस लिखता हो।
दोस्तों, यहाँ ऑल his sons का मतलब जो डल वर्क्स लिखते हैं वे सभी फ्लेक्नोई के सन हैं। Cried this resolved for nature pleads that he should only rule who most resemble me. Shadwell alone my perfect image bears, mature in dullness from his tender years. इन लाइंस में फ्लेक्नोई ने अपना बेस्ट सन शेडवेल को माना बिकॉज शेडवेल की वे ऑफ राइटिंग फ्लेक्नोई से मिलती है। शेडवेल एक परफेक्ट सन है जो इस स्टेट ऑफ फूल्स का किंग बन सकता है। शेडवेल डलनेस वर्क्स लिखने में मैच्योर है बिकॉज इसने अपने चाइल्डहुड से ही डल वर्क लिखा है। Shadwell alone of all my sons is be who stands confirm in full stupidity. The rest of some faint meaning make pretence, but Shadwell never deviates into sense. इन लाइंस में फ्लेक्नोई कहता है कि ओनली शेडवेल ही ऐसा सन है जो कंफर्म फूल है। उसके दूसरे सन तो कभी-कभी मीनिंगफुल बातें कर देते हैं, बट शेडवेल का तो सेंसफुल वर्क से कोई कनेक्शन नहीं है। यहाँ तक कि मूर्ख से मूर्ख व्यक्ति भी ज्ञान की बात कह देता है, बट शेडवेल ने ऐसी ज्ञान की बात कभी नहीं कही। Some beams of wit on other souls may fall, strike through and make a lucid interval, but Shadwell's genuine nights admits no ray, his rising fogs prevail upon the day. इन लाइंस में बताया गया है कि स्टूपिड मैन भी इंस्पायरेशन की बातें कर सकता है, बट शेडवेल की लाइफ में ऐसा मोमेंट नहीं आया। उसका माइंड ऑलवेज इग्नोरेंस से कवर्ड है। शेडवेल का माइंड एक डार्क प्लेस है जहां पर लाइट ऑफ इंटेलिजेंस कभी नहीं होगी। Besides his goodly fabric fills the eye and seems designed for thoughtless majesty. Thoughtless as monarch oaks that shade the plain and spread in solemn state supinely reign. यहाँ इन लाइंस में शेडवेल को ओक ट्री से कंपेयर किया गया है। ओक ट्री एक टॉल ट्री है बट यूजलेस है, उसकी शेडो लिटल होती है। उसी तरह शेडवेल एक फैट मैन है and he looks like majesty. वह किंग की तरह दिखता है बट वे एक डल एंड अनविटी फेलो है। हेवुड एंड शर्ले एलिजाबेथन पीरियड के राइटर थे। इनको ड्राइडन ने डल पोइट कहा है। शेडवेल भी उतना ही डल राइटर है जितने हेवुड एंड शर्ले थे। लास्ट की लाइन में पोइट कहता है कि शेडवेल अपने वर्क में टोटोलॉजी का यूज़ करता है। टोटोलॉजी मीन्स किसी एक ही बात को अलग-अलग शब्दों में लिखना, इसलिए तो ड्राइडन ने शेडवेल को डल पोइट कहा।